Hello friends, welcome to Trendline stocks. देखिए आज इस वीडियो में आपके सामने चार स्टॉक्स लेके आया हूं, चारों सरकारी कंपनी के हैं और अभी आज 18 सितंबर को एक बड़ी न्यूज आती हुई दिखाई दे रही है। कुछ घंटे पहले ही अगर आप जाके चेक करेंगे वेरियस मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ये खबर फ्लैश होने लगी थी, जिसको मैं अभी आपको दिखा रहा हूं, और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग आपको एक बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट देखने को मिल सकता है इन चारों ही स्टॉक में मंडे के ट्रेडिंग सेशन पर। तो सबसे पहले एक वेबसाइट से एक आर्टिकल मैं आपको दिखा रहा हूं और ये जो देखिए न्यूज है ये रेलवे की तरफ से आई है। Central government pushes railways to reform and merge RVNL to IRCON and RailTel to IRCTC, यानी कि इन चार कंपनीज का MERGER होने जा रहा है। RVNL यानी कि रेल विकास निगम लिमिटेड IRCON के अंदर मर्ज होने जा रही है, RAILTEL जो है IRCTC के अंदर मर्ज होने जा रही है। ये चारों पीएसयूज अपने आप में पहली बात तो बहुत इंपॉर्टेंट है, चारों रेलवे सेक्टर से बिलोंग करती हैं एंड हमारे जो चीफ है principal economic adviser Shri Sanjeev Sanyal ji ने पिछले हफ्ते ही अपनी रिपोर्ट एज अ प्रपोजल दे दी है मिनिस्ट्री को, और ये बेसिकली फाइनेंस मिनिस्ट्री का यहां पर प्रपोजल है कि चारों कंपनी को दो में कन्वर्ट कर दिया जाए। इनफैक्ट सिर्फ कंपनीज ही नहीं बल्कि इन कंपनीज के अंदर आने वाले स्कूल्स, हॉस्पिटल्स और जो ऑर्गेनाइजेशंस है वहां पर भी पीपीपी मॉडल चलाने की बात कही जा रही है, यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत उन सारे ऑर्गेनाइजेशंस को चलाने की बात की जा रही है। देखिए ये जो खबर है ये स्टॉक मार्केट के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं आने वाले ट्रेडिंग सेशंस में ये खबर इन चारों स्टॉक्स के ऊपर बहुत जबरदस्त तरीके से पॉजिटिव इंपैक्ट डाल सकती है। एक और चीज मैं आपको बता रहा हूं, देखिए यहाँ पर ये चार कंपनीज का तो MERGER होने जा रहा है, साथ ही में जो नोटिफिकेशन है कि Braithwaite and company limited by rights, ये बेसिकली टेक ओवर करने जा रही है राइट्स इस कंपनी का। तो ऑल ओवर जितनी भी पांचों कंपनीज हैं रेलवे सेक्टर से लिस्टेड कंपनी, वहां पर कुछ ना कुछ बड़ा डेवलपमेंट आपके सामने होता हुआ दिखाई दे रहा है। ये जो देखिए पूरी न्यूज है ये बेसिकली एक प्रपोजल की तरह सामने आई है और अभी तक इसके ऊपर कोई फाइनल डिस्कशन या फिर अप्रूवल नहीं आया है। लेकिन क्योंकि देखिए गवर्नमेंट खुद चाहती है कि इन चारों कंपनीज का MERGER हो, तो बहुत जल्दी आपको ये चीज भी आती हुई देखने को मिल सकती है कि ये चारों कंपनीज अब बेसिकली दो बड़ी पीएसयूज में कन्वर्ट होने जाएंगी। IRCON के साथ में देखिए RVNL को क्यों लिया, क्योंकि दोनों ही companies basically building infrastructure and railway infrastructure के लिए कामकाज करती है, यानी कि एक कंपनी रेलवे ट्रैक्स बिछाती है तो दूसरी कंपनी बिल्डिंग्स वगैरह जो भी कामकाज होते हैं वो करती है। और दूसरी जो कंपनी है IRCTC के साथ में RAILTEL, उसका बेसिकली इसलिए रखा गया है क्योंकि IRCTC इंडियन रेलवे का एक ऐसा बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन है जो सबसे ज्यादा यूज किया जाने वाला एक बेसिकली प्लेटफॉर्म है और उसके साथ में अब RAILTEL अगर जुड़ जाता है तो कहीं ना कहीं RAILTEL का भी बिजनेस आगे आता हुआ दिखाई देगा, यानी कि बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो ये बिगर न्यूज है जो इन चारों कंपनीज में आती हुई दिखाई दे रही है। अब मैं देखिए आपको दिखाता हूं एक एक करके स्टॉक। IRCTC पे तो हम अभी बीते दिनों में काफी ज्यादा चर्चा कर चुके हैं किस तरीके से इस स्टॉक ने राइज किया है। और देखिए इन चारों स्टॉक्स में से IRCTC को छोड़ के बाकी तीनों स्टॉक्स पर मैं चाहूंगा कि आप यहां पर बाइंग की पोजीशंस बनाएं। IRCTC पे इसलिए नहीं चाहता हूं क्योंकि देखिए इसका आरएसआई बहुत ज्यादा सुपर एक्साइटेड मोड में है, एग्रेशन है यहाँ पर, इसको कूल ऑफ होने देना चाहिए, उसके बाद कोई नई पोजीशन इसमें बनानी चाहिए। तो मैंने यहाँ पर पिछले वीडियो में भी आपको बताया था traders as well as investors या फिर पोजिशनल ट्रेडर भी अगर आप हैं तो भी मैं आपको राय नहीं दे रहा हूं कि इस पे आप बनाइए, क्योंकि ये काम अब रह गया, ये स्टॉक अब रह गया बहुत ज्यादा एक्सपर्ट ट्रेडर्स के लिए। और अगर आप एक इंटरमीडिएट ट्रेडर हैं, एक बिगिनर हैं, तो बेसिकली यहां से आप लॉस कर जाएंगे, इसलिए आप इस स्टॉक को अवॉइड कीजिएगा। अब बात करता हूं, देखिए अपने अगले स्टॉक पर आपको लेके चलता हूं और अगले स्टॉक की तरफ हम लोग चलेंगे तो नेक्स्ट आएगा RAILTEL का स्टॉक। RAILTEL की एक वो कंपनी जो देखिए फरवरी 2021 में लिस्ट हुई एंड वहां पर इसने एक नया 52 वीक हाई बनाया था अपने लिस्ट होने के फोर्थ डे ही, जो कि तकरीबन 190 रुपीस का था। अभी फिलहाल देखें तो एक कंसोलिडेशन मोड के अंदर ये स्टॉक निकल रहा है, 130 रुपए का है करंट मार्केट प्राइस, सीएमपी जो है वो 130 रुपए का है। एंड यहां से इस न्यूज के बाद में इस स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा बाउंस आपको देखने को मिल सकता है। आरएसआई की बात करें तो देखिए आरएसआई कहीं 50 पॉइंट्स के आसपास यहां पर फ्लोट होता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर पोजीशन वाइज देखेंगे, डायरेक्शन वाइज देखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि कोई खास मोमेंटम नहीं है। तो ये न्यूज जो है ये मोमेंटम इसके अंदर ला सकती है। जैसे ही ये 55 क्रॉस करे ऊपर की तरफ, आपको डेफिनेटली इसके अंदर पोजीशंस बनानी चाहिए। नियर टर्म में RAILTEL के जो टारगेट्स हैं वो देखिए यहां कहीं आते हुए देखने को मिल सकते हैं, 150 रुपए के, 150 रुपीज तक के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। तो टारगेट वन जो RAILTEL में रहेगा 150 रुपए का रहेगा। करंट मार्केट प्राइस से अगर आप पोजीशंस बनाते हैं तो इन लेवल्स पर आपको सपोर्ट लगाना है। देखिए यहां पर बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, सपोर्ट एंड टारगेट 120 रुपीस का आपका एसएल होना चाहिए, 150 रुपीस का टारगेट होना चाहिए। करंट मार्केट प्राइस 130 रुपीस का है। ये डेटा आ रहा है देखिए RAILTEL के अंदर। अब आगे आपको लेके चलता हूं एंड आगे हम लोग बात करते हैं अगले स्टॉक की तरफ, जो कि हमारा होने जा रहा है RVNL का, रेल विकास निगम लिमिटेड। ये स्टॉक देखिए वैसे तो बहुत अच्छा स्टॉक है, लेकिन बहुत लंबा टाइम कंसोलिडेशन में रह जाता है। 20 रुपए पे आपने देखा, 22 रुपए पे आपने देखा, कई कई महीने इसको 20-22 रुपए पर होते हुए हमने देखा है। उसके बाद जो भी लेवल अचीव करता है फिर वहां पर जाके अटक जाता है। तो यहाँ के लिए मैं आपसे एक ही चीज बोलूंगा कि देखिए इस न्यूज के चलते इस स्टॉक में भी मोमेंटम बनेगा जरूर, लेकिन जो भी हायर लेवल ये अचीव कर ले उसके ऊपर प्रॉफिट बुक करके आप इसके अंदर से निकल जाइएगा, क्योंकि ये ट्रेडिंग स्टॉक नहीं है। यहां पर हम लोग सिर्फ न्यूज प्ले करने जा रहे हैं और न्यूज के ऊपर जो रिएक्शन आएगा उसके हिसाब से हम लोग प्रॉफिट कमाने जा रहे हैं। तो रिसेंट में हमने देखा था इसने एक डबल टॉप की फॉर्मेशन करी थी किन लेवल्स पर, थर्टी फोर रुपीज के लेवल पर।
और इसका जो करंट मार्केट प्राइस है वो है थर्टी रुपीज, तीस रुपए का। तो यहाँ पर एक लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे अगर आप देखेंगे तो एक बहुत अच्छी कैंडल की फॉर्मेशन है एंड इसको मैं कह सकता हूँ एक हैमर जैसी कैंडल की फॉर्मेशन है, वो भी गिरावट के बाद, एक रीसेंट गिरावट के बाद में। तो वहां से भी पॉजिटिव पैटर्न है और साथ ही में न्यूज की वजह से भी एक रिवर्सल इन्हीं लेवल से आ सकता है। तो तीस रुपए के लेवल से अगर आप इसके अंदर खरीदारी करते हैं तो आपको 34 से 35 रुपीज तक के टारगेट देखने को मिल जाएंगे नियर टर्म में। यहां पर भी एक क्लियर सपोर्ट नजर आ रहा है, देखिए इस तरफ 28 रुपीज का आपको स्टॉप लॉस लगाना है, अट्ठाईस रुपए का आपको एसएल लगाना है। टारगेट जो आपका रहेगा वो तकरीबन रहेगा 34.50 का। ये RAILTEL की स्थिति आती हुई आपके सामने दिखाई दे रही है। अब नेक्स्ट स्टॉक पे चलते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जो है हमारा वो है देखिए IRCON का। IRCON की देखिए अगर हम बात करें तो IRCON ने काफी अच्छे रिटर्न्स एक्चुअली दिए हैं अगर पिछले कुछ टाइम की बात करें, लेकिन यहां पर एक पीक बना के ये बेसिकली नीचे आता हुआ दिखाई दिया था। रिसेंट में तकरीबन फिफ्टी फाइव रुपीज के आसपास के इसके पीक थे, वहां से काफी ज्यादा गिरावट इस स्टॉक में हमें दिखाई है। अभी इसके अंदर क्या पोजीशन है, इसने एक बेस बनाया है ऑलरेडी फोर्टी रुपीज के आसपास, फोर्टी रुपीज के आसपास का एक बेस है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है एंड वहां से ये एक्चुअली रिवर्सल लेता हुआ दिखाई दे रहा है। एंड इसके अंदर भी देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर एक हैमर कैंडल की फॉर्मेशन है हल्की सी गिरावट के बाद में, तो ये भी एक पॉजिटिव इंस्टेंस यहाँ पर क्रिएट कर रही है। ये न्यूज इसको भी ऊपर के लेवल पर लेके जा सकती है, लेकिन इसका जो टारगेट होगा वो थोड़ा सा ऊपर आप यहां से समझ सकते हैं। मैं समझता हूं कि देखिए इन लेवल्स के आसपास ये कहीं अपने टारगेट पर रेजिस्टेंस फेस करता हुआ दिखाई देगा, जो कि तकरीबन फोर्टी नाइन रुपीज के है। तो टारगेट के लिए फोर्टी नाइन रुपीज रखना चाहिए IRCON के अंदर। करंट मार्केट प्राइस जो है वो आपके सामने आ रहा है फोर्टी फोर रुपीज एट्टी पैसा, ये है करंट मार्केट प्राइस। अब अगर हम सपोर्ट की बात करें तो देखिए इसके अंदर चालीस रुपए का ही आपको सपोर्ट लगाना है नियर टर्म में। फोर्टी से फोर्टी वन रुपीज का आप यहाँ पर एसएल लेके चलें। करंट मार्केट प्राइस 44.80 है, टारगेट रहेगा 49 रुपीस का। ये स्टॉक भी देखिए काफी लंबे टाइम से गिरावट में चल रहा है, इसलिए यहां पर भी अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा हो तो आप बेसिकली यहां से प्रॉफिट बुक करके निकले टारगेट अचीव होने के बाद में। अब देखिए इंपॉर्टेंट क्या है, मैं आपसे क्यों कह रहा हूं कि आप अपने प्रॉफिट बुक करके निकलिए जबकि इसके अंदर मर्जर की न्यूज आ चुकी है सारे स्टॉक्स में। देखिए अभी न्यूज आई है, अभी न्यूज के ऊपर एक इंपल्सिव एक्शन देखने को मिलेगा अपसाइड चारों स्टॉक्स के अंदर। जब ये न्यूज कंफर्म हो जाएगी तब आप इसके अंदर पोजिशनल से हटके एंड आप इसके अंदर इन्वेस्टिंग करने की सोच सकते हैं। तब बेसिकली एक नया इसमें टेरिटरी जनरेट हो सकती है, तब एक बड़ा लेवल आपको आते हुए देखने को मिल सकता है। तो इसलिए फंसना ना पड़े, मैंने इसलिए आपको कहा कि प्रॉफिट मिले तो पहले प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा। जब ये न्यूज कंफर्म हो जाए रेलवे मिनिस्ट्री की द्वारा, तब आप इसके अंदर इन्वेस्टिंग के लेवल्स देखिएगा, तब आपको इन्वेस्टिंग करने का मौका मिलेगा। तो बाय the time जो लोग फंसे हुए हैं ऊपर के लेवल पर, उनके लिए एक अच्छा मौका आ रहा है यहाँ पर निकलने का। अगर आप बिना लॉस में या छोटे लॉस के साथ निकलना चाहते हैं तो इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाइएगा। ये चारों के चारों स्टॉक्स अपने रडार पर रखिए और बहुत अच्छा एक्शन इनके अंदर आने वाले दो से तीन दिन में देखने को मिल सकता है। और इसका देखिए अप्रूवल होता है, कब होता है, वो जब भी होगा डेफिनेटली मैं इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना के आप लोगों तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाऊंगा एंड लेवल्स भी ढूंढने की कोशिश करेंगे कि वहां से कौन से लेवल अब बनते हैं फर्दर नई पोजीशंस ऐड करने के लिए। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, जिसमें हमने RailTel, RVNL, IRCON and IRCTC के बारे में चर्चा करी और उस न्यूज के बारे में देखा जो बेसिकली अभी कुछ घंटे पहले 18 सितंबर को आती हुई दिखाई दी है। ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने ग्रुप्स पर एंड अगर अच्छी लगी हो तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में अगले स्टॉक के साथ। Till then thank you, bye bye.